नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आप सबकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है nvs exam की? दोस्तों आप सबके लिए आज एक बेहतरीन जीके का टेस्ट सीरीज लेके आए हैं, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें और आप कमेंट्स करके बताइएगा कि आपका कितना सही हुआ और कितना आपका गलत हुआ। All to all question, the best question आपको दिए हैं, तो आप ज़रूर बना के देखें, आपको एक आइडिया लगेगा कि आप जीके जीएस करंट अफेयर्स कितना पढ़ते हैं, आप कितने पानी में हैं, आप एग्जाम में कितना स्कोर कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आज ये जीके का पांचवा टेस्ट सीरीज है। यदि आप लोग पहले वाला चारों टेस्ट सीरीज नहीं बनाए हैं तो बना लें, उसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा nvs GK 2024 करके। ओके, और इसके अलावा आप हिंदी का ऑल टू ऑल वीडियो देख लें, कंप्यूटर का ऑल टू ऑल वीडियो देख लें, दोनों का प्लेलिस्ट अवेलेबल है आपको। nvs Hindi 2024 करके और nvs computer 2024 करके प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें all to all video available है। ओके दोस्तों, आपके इस nvs non teaching exam तक the best content देते रहेंगे जो आपको इस एग्जाम में अच्छा खासा हेल्प करेगा। दोस्तों चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हुए ये जीके का बेहतरीन टेस्ट सीरीज स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। यदि आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें और आप ये कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि all to all test series, mock test ये सब फ्री रहने दें या फिर आपसे कुछ चार्ज करें। ओके, आप कमेंट्स करके अपना राय ज़रूर बताइएगा। दोस्तों चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। दोस्तों क्वेश्चन बाइलिंगुअल दिए हैं, जिन दोस्तों को हिंदी समझ में नहीं आती होगी आप इंग्लिश वर्जन देख सकते हैं। ओके दोस्तों, ये पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, दिसंबर 2023 में गठित 16वें वित्त आयोग के कार्यान्वयन अवधि कब तक होगी? यानी कि 16वें वित्त आयोग जो अपना रिपोर्ट देगा ये किस पीरियड के लिए लागू होगा? आप लोग अपना आंसर कंफर्म करेंगे। आपका ऑप्शन है 2024 से 2028, 2025 से 2030, 2026 से 2031, अंतिम ऑप्शन है 2025 से 2029। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से अपना आंसर कंफर्म कर लें कि 16वें फाइनेंस कमीशन जो अपना रिपोर्ट देगा वो किस पीरियड के लिए लागू होगा। जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म कर लें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी 2026 से 2031 के लिए लागू होगा। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। और इसका गठन कब हुआ है तो गठन दिसंबर 2023 में हो चुका है। और अभी कौन सा फाइनेंस कमीशन चल रहा है तो अभी 15वां फाइनेंस कमीशन चल रहा है। ये जो रिपोर्ट दिया है वो कब तक चलेगा तो वो 31 मार्च 2026 तक चलेगा। ओके, और ये 16वां फाइनेंस कमीशन का रिपोर्ट 1 अप्रैल 2026 से 31 मार्च 2031 तक चलेगा। ओके, तो आप लोग इन बातों को अच्छे से ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहा है दोस्तों, महात्मा गांधी ने नेटाल भारतीय कांग्रेस का गठन किस वर्ष किया था? आपका ऑप्शन है 1895, 1893, 1894, 1896। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि महात्मा गांधी भारतीय नटाल कांग्रेस का गठन कब किए थे। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी 1894 में महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में भारतीय नटाल कांग्रेस का गठन किए थे, जो एक संगठन था, एक समूह था। आपसे कहीं ये पूछे कि भारतीय नटाल कांग्रेस का स्थापना महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में कब किए थे, तो 1894 में किए थे। कहाँ किए थे? दक्षिण अफ्रीका में। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखिएगा। और आपसे कहीं ये पूछे कि महात्मा गांधी के साथ एक और व्यक्ति कौन थे जो इस संगठन के स्थापना में अहम भूमिका निभाए थे, तो उनका नाम था दादा अब्दुल्ला। ओके, तो आप इन नाम को भी अच्छा से ध्यान में रखिएगा। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है। 3 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है दोस्तों, महात्मा गांधी ने सन 1930 में सिविल अवज्ञा आंदोलन कहाँ से आरंभ किया था? आपका ऑप्शन है साबरमती आश्रम, अहमदाबाद, पोरबंदर, अंतिम ऑप्शन है दांडी। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि महात्मा गांधी 1930 में सिविल अवज्ञा आंदोलन कहाँ से शुरू किए थे। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी दांडी। दांडी में नमक कानून को तोड़ने के बाद सिविल अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हो गया था। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखिएगा। बहुत सारे दोस्त लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सिविल अवज्ञा आंदोलन साबरमती आश्रम से स्टार्ट हुआ था, तो नहीं, साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा स्टार्ट हुआ था। ओके, न कि सिविल अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हुआ था। दांडी में जाने के बाद सबसे पहले महात्मा गांधी नमक कानून को तोड़े और उसके बाद से ये आंदोलन स्टार्ट हो गया। ओके, तो आप लोग इन सभी बातों को ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, 1192 ईस्वी में हुई तराइन की दूसरी लड़ाई में मोहम्मद गोरी ने किसे पराजित किया था? तो आपका ऑप्शन है पृथ्वीराज प्रथम, पृथ्वीराज द्वितीय, पृथ्वीराज तृतीय, अंतिम ऑप्शन है पृथ्वीराज चतुर्थ। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि 1192 में जो तराइन की दूसरी लड़ाई हुई थी उसमें मोहम्मद गोरी ने किसे हराया था। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी पृथ्वीराज तृतीय को हराया था। आपके एग्जाम में ओनली पृथ्वीराज आता है, आप लोग सही कर देते हैं कि पृथ्वीराज चौहान ये आंसर होगा, लेकिन जब पृथ्वीराज प्रथम, द्वितीय, तृतीय इस तरह करके दे तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे कि इसका जो सही आंसर होगा वो पृथ्वीराज तृतीय होगा। यही पृथ्वीराज चौहान थे। ओके, तराइन की पहली लड़ाई कब हुई थी? तो वो 1191 में हुई थी। इसमें पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे और मोहम्मद गोरी हार गया था। और उसके बाद अगले साल यानी कि 1192 में तराइन की दूसरी लड़ाई हुई जिसमें पृथ्वीराज चौहान हार गए और मोहम्मद गोरी का विजय हुआ। ओके, हाँ, तो वो पृथ्वीराज चौहान कौन थे? पृथ्वीराज तृतीय। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर 5 क्या कह रहा है दोस्तों, 16वें वित्त आयोग के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? आपका ऑप्शन है अरविंद पनगढ़िया, NK Singh, YV Reddy, अंतिम ऑप्शन है डॉक्टर विजय एल केलकर। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म कर लें कि 16वें फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष कौन बने हैं। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए अरविंद पनगढ़िया 16वें वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं। और जैसा कि आपको पहला क्वेश्चन में बताए थे कि ये फाइनेंस कमीशन का गठन दिसंबर 2023 में की गई है और ये जो अपना रिपोर्ट देगा वो कब से कब तक के लिए लागू होगा, तो 2026 से 2031 तक के लिए लागू होगा। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, और अभी कौन सा फाइनेंस कमीशन चल रहा है, अभी कौन सा फाइनेंस कमीशन का रिपोर्ट लागू है, तो अभी 15वां फाइनेंस कमीशन का रिपोर्ट लागू है। ओके, और आपसे कहीं ये पूछे कि 15वें फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष यानी कि चेयरमैन कौन है, तो NK Singh. आपसे कहीं 14वें का पूछे तो YV Reddy थे, और आपसे कहीं 13वें का पूछे तो डॉक्टर विजय एल केलकर थे। ओके, तो एक सीक्वेंस में लिख दिए हैं कि आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। ये हो गए 16वें के अध्यक्ष, ये हो गए 15वें के अध्यक्ष, और ये हो गए 14वें के अध्यक्ष, और ये हो गए 13वें के अध्यक्ष। ओके, तो आप लोग ये सब अच्छे से ध्यान में रखेंगे, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप इन छोटी छोटी बात को अच्छे से ध्यान में रखेंगे तो आप सबसे थोड़ा अलग हट के एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 क्या कर रहा है। छठा नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है दोस्तों, सतकोसिया बाघ आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में है? आपका ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, अंतिम ऑप्शन है छत्तीसगढ़। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से अपना आंसर कंफर्म करें कि सतकोसिया टाइगर रिजर्व किस राज्य में है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी उड़ीसा में है, तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है दोस्तों, कोंकणी भाषा किस केंद्र शासित राज्यों की शासकीय भाषा है? आपका ऑप्शन है चंडीगढ़, अगला ऑप्शन है दादर और नगर हवेली एवं दमन एवं द्वीप, अगला ऑप्शन है अंडमान निकोबार, अंतिम ऑप्शन है दिल्ली। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से अपना आंसर कंफर्म करें कि कोंकणी किस केंद्र शासित प्रदेश की शासकीय भाषा है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी दादर और नगर हवेली एवं दमन एंड द्वीप की शासकीय भाषा है कोंकणी। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखिएगा। पहले दादर और नगर हवेली एवं दमन और द्वीप अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश था, लेकिन 2019 में इसे मर्ज करके एक कर दिया गया है। ओके, तो आप इन बातों को भी ध्यान में रखेंगे। और ये कोंकणी मुख्यतः गोवा और महाराष्ट्र में बोली जाती है। ओके, तो आप लोग इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है दोस्तों, 20 अप्रैल 1889 ईस्वी में हिटलर का जन्म कहाँ हुआ था? आपका ऑप्शन है पोलैंड, ब्रानाउ एमीन, इटली, जापान। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से अपना आंसर कंफर्म करें कि हिटलर का जन्म 20 अप्रैल 1889 को कहाँ हुआ था। जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी ब्राउनाउ एम इन में हुआ था। ये कहाँ पे है? तो ये ऑस्ट्रिया में एक जगह है, वहीं पे हिटलर का जन्म हुआ था। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है दोस्तों, संस्कृत नाटक नागानंद की रचना किस शासक द्वारा की गई थी? आपका ऑप्शन है प्रभाकर वर्धन, हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त द्वितीय, अंतिम ऑप्शन है बिंदुसार। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से अपना आंसर कंफर्म करें कि संस्कृत नाटक नागानंद की रचना किसके द्वारा की गई थी। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, नागानंद की रचना हर्षवर्धन के द्वारा की गई थी। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे ये क्या है, ये एक संस्कृत नाटक है। ओके, एग्जाम में इस तरह से भी पूछता है कि नागानंद क्या है, तो ये एक संस्कृत नाटक है। आप लोग इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है दोस्तों, कुल कितने व्यक्तियों को पद्म अलंकरण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? आपका ऑप्शन है 110, 17, 5, 132। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म कर लें कि कुल कितने व्यक्तियों को पद्म अलंकरण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, टोटल 132 व्यक्तियों को पद्म अलंकरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। इसमें से पद्मश्री कितने को दिया गया है, तो 110 को पद्मश्री दिया गया है। पद्म भूषण कितने को दिया गया है, तो पद्म भूषण टोटल 17 व्यक्तियों को दिया गया है। और पद्म विभूषण कितने को दिया गया है, तो टोटल 5 व्यक्तियों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। आपसे कहीं अलग अलग पूछे कि पद्मश्री कितने व्यक्तियों को दिया गया, तो 110, पद्म भूषण कितने व्यक्तियों को दिया गया तो 17, पद्म विभूषण कितने व्यक्तियों को दिया गया तो टोटल 5 व्यक्तियों को। और आपसे सिर्फ इस तरह पूछे कि पद्म पुरस्कार टोटल कितने व्यक्तियों को दिया गया, तो 132, ये तीनों जुड़ जाएगा। ओके, समझ में आ गया दोस्तों। तो आप इन सभी बात को ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है दोस्तों, किस प्रकार का रोगजनक जलजनित रोग हेपेटाइटिस ए का कारण बनता है? आपका ऑप्शन है परजीवी, वायरल, प्रोटोजोआ, बैक्टीरियल। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि हेपेटाइटिस ए का कारण क्या बनता है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ये एक वायरल रोग है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है दोस्तों, सबरीमाला एक हिंदू तीर्थ क्षेत्र है, यह किस बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र में स्थित है? तो आपका ऑप्शन है बांदीपुर, कान्हा, पेरियार, पन्ना। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से अपना आंसर कंफर्म करेंगे कि सबरीमाला मंदिर किस बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र में स्थित है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ये पेरियार बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र में स्थित है। आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ये सबरीमाला मंदिर किस राज्य में है? तो ये केरल में स्थित है। आपसे कहीं ये पूछे कि ये केरल के किस जिले में स्थित है, क्योंकि कुछ एग्जाम में ये भी पूछा गया है कि सबरीमाला मंदिर केरल के किस जिला में स्थित है, तो ये पथनाम थिट्टा जिला में स्थित है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। आपसे कहीं ये पूछे कि सबरीमाला मंदिर किस भगवान को समर्पित है, तो ये भगवान अयप्पा को समर्पित है। आप इसको भी अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ये सब छोटी छोटी बातें जो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर 13 क्या कर रहा है दोस्तों, बल आघूर्ण की एसआई इकाई क्या है? आपका ऑप्शन है न्यूटन प्रति मीटर, न्यूटन मीटर, न्यूटन प्रति सेकेंड, न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म कर लें कि बल आघूर्ण की एसआई इकाई क्या होती है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी न्यूटन मीटर बल आघूर्ण की एसआई इकाई होती है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है दोस्तों, उत्तल दर्पण की फोकस लंबाई होती है, क्या होती है? शून्य, अनंत, ऋणात्मक, धनात्मक। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि उत्तल दर्पण की फोकस लंबाई क्या होती है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी धनात्मक यानी कि पॉजिटिव होती है उत्तल दर्पण की फोकल लेंथ। आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। और आपसे कहीं ये पूछे कि अवतल दर्पण की फोकल लेंथ क्या होती है, तो वो निगेटिव होती है, ऋणात्मक होती है। ओके, तो आप दोनों बात को अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्यतः वायु प्रदूषण नहीं है? आपका ऑप्शन है hydrocarbon, sulphur dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि इनमें से कौन सामान्यतः वायु प्रदूषण नहीं है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड सामान्यतः वायु प्रदूषण नहीं है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक बुद्ध की शिक्षाओं का संग्रह है? आपका ऑप्शन है आगम, ब्राह्मण, पुराण, त्रिपिटक। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से अपना आंसर कंफर्म कर लें कि इनमें से कौन बुद्ध के शिक्षाओं का एक संग्रह है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी त्रिपिटक बुद्ध के शिक्षाओं का संग्रह है। यह एक ग्रंथ है, आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17 क्या कह रहा है। 17 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन ग्रेमी पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय थे? आपका ऑप्शन है पंडित रविशंकर, पंडित शिव कुमार शर्मा, पंडित विश्वमोहन भट्ट, उस्ताद जाकिर हुसैन। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें, ग्रेमी पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए पंडित रविशंकर, जो एक सितार वादक थे। ये ग्रेमी पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय थे। इनको ग्रेमी पुरस्कार कब दिया गया था? तो 1968 में इनको ग्रेमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। और आपसे कहीं ये पूछे कि पंडित रविशंकर को भारत रत्न कब दिया गया था, तो इनको भारत रत्न 1999 में दिया गया था। तो आप इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है। 18 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, वांगला त्यौहार यानी कि वांगला महोत्सव निम्नलिखित में से किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है भील, गारो, थारू, भूटिया। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि वांगला महोत्सव मुख्यतः किस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है।
दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी मेघालय में गारो जनजाति के द्वारा वांगला महोत्सव मनाया जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है दोस्तों, कौन सा अनुच्छेद संविधान में संशोधन करने के लिए संसद की शक्ति तथा इसके लिए प्रक्रिया से संबंधित है? आपका ऑप्शन है आर्टिकल 352, आर्टिकल 249, आर्टिकल 368, आर्टिकल 356। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि संविधान संशोधन करने की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद 368 में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखिएगा। और संविधान संशोधन करने की शक्ति किसको है? संसद को है। तो आप इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। और आपसे कहीं ये पूछे कि ये संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है, तो ये दक्षिण अफ्रीका से ली गई थी। ओके, तो आप लोग इसको भी ध्यान में रखेंगे। और आपसे कहीं ये पूछे कि अनुच्छेद 352 किससे संबंधित है, तो ये राष्ट्रीय आपात से संबंधित है। तो आप लोग इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। जब देश में आपातकाल लगाने की नौबत आती है तो अनुच्छेद 352 का प्रयोग किया जाता है। आपसे कहीं ये पूछे कि आर्टिकल 249 क्या है, तो अनुच्छेद 249 में ये कहा गया है कि राज्यसभा यदि चाहे तो किसी भी राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार संसद को दे सकता है। ओके, तो ये अनुच्छेद 249 में कहा गया है। और ये शक्ति किसको दी गई है? तो राज्यसभा को दी गई है। ओके, राज्यसभा चाहे तो किसी भी राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार संसद को दे सकती है, वो ऐसा कानून बना सकती है। ओके, तो आप इसको ध्यान में रखेंगे। और अनुच्छेद 356 किससे संबंधित है? तो जब किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाना हो तो अनुच्छेद 356 का प्रयोग किया जाता है। तो आप लोग इन सभी बातों को ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है, ओडिशा के पहले ओडिसी शास्त्रीय नर्तक का नाम बताइए जिन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आपका ऑप्शन है केलुचरण महापात्र, विजयनी सतपति, सोनल मानसिंह, अंतिम ऑप्शन है गंगाधर प्रधान। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म कर लें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए केलुचरण महापात्र उड़ीसा के पहले शास्त्रीय नर्तक थे जिन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है दोस्तों, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है 14 नवंबर, 24 नवंबर, 24 जनवरी, 14 मार्च। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म कर लें कि राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है दोस्तों, भारत का अंतिम शक्तिशाली मुगल शासक किसे माना जाता था? आपका ऑप्शन है अकबर, औरंगजेब, अकबर द्वितीय, अंतिम ऑप्शन है शाहजहां। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी औरंगजेब को भारत का अंतिम शक्तिशाली मुगल शासक माना जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है दोस्तों, कम से कम डैश वर्ष की अवधि के दौरान किसी स्थान के मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं की औसत परिस्थिति वहाँ की जलवायु कहलाती है। तो आपका ऑप्शन है 20 साल, 25 साल, 10 साल, 30 साल। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कन्फर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी, कम से कम 30 वर्ष के अवधि के दौरान किसी स्थान के मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं की औसत परिस्थिति वहाँ की जलवायु कहलाती है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 24 क्या है, भारत और किस देश के सेनाओं के बीच साइक्लोन नामक युद्धाभ्यास की जाती है। आपका ऑप्शन है जापान, चीन, इजराइल, मिस्र। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि भारत और किस देश के सेनाओं के बीच साइक्लोन युद्धाभ्यास होता है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी मिस्र। भारत और मिस्र के बीच साइक्लोन नामक युद्धाभ्यास होता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है दोस्तों, वर्तमान में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं। आपका ऑप्शन है रवि कुमार एस, रोजर बिन्नी, प्रदीप सिंह खरोला, अंतिम ऑप्शन है जय शाह। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि अभी वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन हैं। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अभी बीसीसीआई के चेयरमैन रोजर बिन्नी हैं। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। और आपसे कहीं सेक्रेटरी पूछे कि बीसीसीआई के सेक्रेटरी यानी कि सचिव अभी वर्तमान में कौन है, तो वो जय शाह हैं, यानी कि अमित शाह के ये बेटे हैं जय शाह, जो कि अभी बीसीसीआई के सचिव है, सेक्रेटरी। ओके, और अध्यक्ष पूछे यानी कि चेयरमैन पूछे तो रोजर बिन्नी। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है दोस्तों, 19वीं सदी की शुरुआत में भारत में कॉटन मिलें ज़्यादातर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित थी। आपका ऑप्शन है असम, पंजाब, महाराष्ट्र, हरियाणा। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, महाराष्ट्र में कॉटन मिलें बहुत ज़्यादा थी। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 27 क्या कह रहा है दोस्तों, दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक डैश के माध्यम से ब्रिटिश शासन के आर्थिक प्रभाव की तीखी आलोचना की। आपका ऑप्शन है India Today, the idea of India, poverty and un British rule in India, the history of British India. तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि दादा भाई नौरोजी ने अपनी किस पुस्तक में ब्रिटिश शासन के आर्थिक प्रभाव की तीखी आलोचना की है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा option C, poverty and un British rule in India पुस्तक में दादा भाई नौरोजी ने ब्रिटिश शासन के आर्थिक प्रभाव की तीखी आलोचना की है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है दोस्तों, भूगर्भ शास्त्र के जनक के रूप में किसे जाना जाता है। आपका ऑप्शन है John Butler, Alfred Wegener, James Hutton, अंतिम ऑप्शन है आर्ट स्मिथ। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि जियोलॉजी के जनक किसे माना जाता है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जेम्स हटन को भूगर्भ शास्त्र के जनक माना जाता है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29 क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर 29 क्या कह रहा है दोस्तों, भारतीय खिलाड़ी चिराग शेट्टी का संबंध किस खेल से है? आपका ऑप्शन है फुटबॉल, बैडमिंटन, टेनिस, अंतिम ऑप्शन है तीरंदाजी। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, चिराग शेट्टी का संबंध बैडमिंटन से है। तो आप लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 30 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 30 क्या कह रहा है दोस्तों, मिर्जा कामरान किस मुगल सम्राट का भाई था? आपका ऑप्शन है हुमायूं, अकबर, जहांगीर, अंतिम ऑप्शन है शाहजहां। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग अपना आंसर कंफर्म करें कि मिर्जा कामरान किस मुगल सम्राट का भाई था। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, हुमायूं का सौतेला भाई था। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, यानी कि बाबर का बेटा था कौन? मिर्जा कामरान। तो आप इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। तो दोस्तों ये टोटल 30 क्वेश्चन था। आप लोग कमेंट्स करके बताएं कि आपका कितना सही हुआ, कितना गलत हुआ। All to all question the best question है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन देने का प्रयास किए हैं। यदि आप जीके जीएस करंट अफेयर्स अच्छे से पढ़ते होंगे तो आप इसमें अच्छा खासा स्कोर किए होंगे। आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपका स्कोर कितना आया। आपका 25 के आसपास सही हुआ होगा, यानी कि आपका जीके जीएस का प्रिपरेशन धमाकेदार है, आप एग्जाम में अच्छा करके आएंगे। आपका स्कोर यदि 20 से नीचे है तो आप थोड़ा सा भी और मेहनत करें, अच्छा स्कोर आपका हो जाएगा। ओके दोस्तों, ये टेस्ट सीरीज आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आप अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा दोस्त लोग देखेंगे तो मुझे भी the best content लाने में अच्छा लगेगा। ओके तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।